गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे पाठ बारह, जिसका नाम है उल्टा अर्थ देने वाले शब्द, यानी Vilomarthi शब्द। इसे हम इंग्लिश में ऑपोजिट मीनिंग वर्ड्स या एंटोनेम्स भी कहते हैं। चलिए पढ़ते हैं कुछ उदाहरण और उदाहरण द्वारा इन्हें समझते हैं। सबसे पहला उदाहरण है काला सफ़ेद। दूसरा उदाहरण है आगे पीछे। अगला उदाहरण है मोटा पतला। तो बच्चों, ऊपर दिए गए शब्द जैसे काला, सफ़ेद, आगे, पीछे, मोटा, पतला एक दूसरे का उल्टा अर्थ बता रहे हैं। ऐसे शब्दों को Vilomarthi या विलोम शब्द कहते हैं। इसकी परिभाषा है, जो शब्द एक दूसरे का उल्टा अर्थ देते हैं उन्हें उल्टा अर्थ देने वाले शब्द या विलोम शब्द कहते हैं। बच्चों, आपके सेकेंड टर्म के कोर्स में जो विलोम शब्द आएंगे वो इस प्रकार से है, विद्वान से लेकर प्रश्न तक। तो चलिए पहले पढ़ते हैं विद्वान का विलोम अर्थ। विद्वान का विलोम होता है मूर्ख, नया का विलोम होता है पुराना, खुशबू का विलोम होता है बदबू, नया का विलोम होता है पुराना, जो कि फिर से एक बार रिपीट हो गया है, सूखा का विलोम होता है गीला, अपना का विलोम पराया, वीर का विलोम कायर, दूर का विलोम पास, गुण का विलोम शब्द होता है दोष, गर्मी का विलोम शब्द होता है सर्दी, ऊपर का विलोम शब्द नीचे, आज का कल, अमृत का विलोम शब्द होता है विष, खट्टा का विलोम मीठा, असली का विलोम नकली, जीवन का विलोम शब्द होता है मरण, इधर का विलोम शब्द होता है उधर, काला का विलोम शब्द होता है सफ़ेद, दिन का होता है रात तथा अंतिम शब्द प्रश्न का विलोम शब्द होता है उत्तर। तो आपके सेकेंड टर्म के कोर्स में बस इतना ही। धन्यवाद।